नमस्कार साथियों मेरी यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है साथियों आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इनफोर्मेटिव वीडियो लेके आया हूँ साथियों जैसा कि आपको अवगत है अपरेल 2004 में केंद्र सरकार ने पुरानी पैंसन परणाली को बंद करके उसकी जहें एक नई पैंसन परणाली जिसे रास्ट्य पैंसन परणाली के नाम से भी जाने जाते हैं एनपियस जिसे कहते हैं वो लागू कर दी उसके बाद उत्तरपरदे सरकार ने अपरेल 2005 में पुरानी पैंसन को बंद करके नई पैंसन को स्टार्ट कर दिया काफी परियास करने के बाद भी एनपियस ओपियस का स्थान नहीं ले पाई क्योंकि एनपियस में बहुत ज़्यादा खामी थी समय समय पर इसमें बहुत बदलाव किया गया एक बहुत ही महत्पूर्ण बदलाव किया गया एनपियस में पारिवारिक पैंसन का लेकिन पारि के अंतरगत पारिवारिक पैंसन की मुख्य सर्थ क्या है पारिवारिक पैंसन प्राप्त करने की एक मुख्य सर्थ है वो आज की वीडियो में हम जानेंगे जानिये किस तरह से NPS से आच्छादित क्रमचारी को पारिवारिक पैंसन मिलेगी ये सब हम आज की वीडियो में डिसकर्स करेंगे साथियों वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative वीडियो आपको एक प्लेट हार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative वीडियो whatsapp ग्रूप और informative video telegram group बनाए हुए हैं आप चाहें तो मेरे गुप से जुड़ सकते हैं गुप का link आपको वीडियो के description box में मिल जाएगा जिस पे click करके आप मेरे गुप से जुड़ सकते हैं तो चलिए जानते हैं पारिवारिक pension के बारे में साथियों पारिवारिक pension एक नया concept है पारिवारिक pension से मतलब है जब करमचारी की सेवा काल के दोरान एक करमचारी जो NPS से आच्छा दित है अथार्थ उनका national pension scheme के तहत NPS कट रहा है और उसकी सेवा काल के दोरान मृत्यू हो जाती है और अगर उसने पारिवारिक pension का option choose किया हुआ है तो उसको 7 साल तक उसके अंतिम वेतन का 50% उसके परिवार को pension के रूप में दिया जाता है उसके बाद 30% pension के रूप में दिया जाता है इसको NPS कहते हैं NPS की परिवारिक pension इसमें कहते हैं लेकिन इसकी भी एक condition है ओ condition के लिए देखें letter भी जारी हुआ है सेवा में समस्त संयुक्त निदेशक pension उत्तर परदेश ये 18 जून 2021 का है देखें इसका विशय है राष्ट्य pension परणाली के अंत्रगत सेवा काल में मृत्यू परकरणों पे परिवारिक pension के विकल्प का चैन करने पर NPS खास्ते में संचित संपूर्ण धनरासी राज कोस में जमा करनाने विश्यक अतार्त मालीजे आपका NPS कट रहा है और आपने परिवारिक pension का option भी दिया हुआ है इसका आपको option देना होता है कि आप परिवारिक pension चाहते है तो ये option आपको देना पड़ेगा लिखकर विभाग को आप परिवारिक pension चाहते हैं लेकिन उसमें क्या होता है जितना आपका NPS कटा चाहे आपका 10 साल कटे, 5 साल कटे, 15 साल कटे और आपने option दिया हुआ है और सेवा काल के दुराल किसी करमचारी की मरत्यू हो जाती है तो मत्यू हो जाने पर उसके NPS में जितनी भी जमाधनरासी होती है वो सारी की सारी जमाधनरासी राजकोस में जमाधनरासी है वो 2 लाग भी हो सकती है, 4 लाग भी हो सकती है, 10 लाग भी हो सकती है और उसकी condition में आपको पारिवारिक pension दी जाती है अथार्थ ये तो confirm भी नहीं हो पा रहा है कि 7 साल है शुरू के या 10 साल है थोड़ा सा confusion इसमें वैसे मैंने सुनाया साथ साल है 7 साल तक 50% अंतिम वेतन का pension दी जाती है उसके बाद 30% pension दी जाती है या 10 साल भी हो सकता है लेकिन उसके लिए आपका जितना भी NPS कटा वो राजकोशे में जमा होगा देखे इसके लिए लेटर भी आया है महोदे किर्पिया उप्युक्त विशक निदेशाले के पूर पत्रांक पत्रांक दिया गया है पैंसन में राजकोश में अंतरन दोहजार बीस इकिस अठतर चतिस दिनांग साथ आठ दोहजार बीस का संदर्ब ग्रहन करने का कस्ट करें जिसके द्वारा राष्ट्य पैंसन परणाली के अंतरगत सेवा काल में मृत्यू परकर्णों में पारिवारिक पैंसन के प्राधिकार पत्र निर्गमन में से पूर्व एनपियस खाते में संचित संपूर धनरासी राजकोस में जमा होने को सुनिश्चित करने के निर्देश दिये गए हैं राष्ट्य पैंसन परणाली के अंतरगत सेवा काल में मृत्यू परकर्णों में पारिवारिक पैंसन के विकल्प का चैन करने पर प्रान खाते में संचित संपूर धनरासी राजकोस में जमा करने हैं तू संबंदित विगभाग के आहारण वित्रण अधिकारी डीडियो द्वारा मृत्य कार्मिक के आस्रित से सासना देश दिनांक बीज तीन दोहजार सत्रे का अनु लगनक दस पूर्ण कराकर संबंदित जन्पद कोसागार डीटियो को विकल पत्र और अनु लंगक लगरक दस प्रस्तुत किया जाता है जन्पद कोसागार द्वारा सी आरे सिस्टम पर एफ पी डबलू आर की कारवाई पूर्ण कर जनरेट एकनोलिजमेंट की परती के साथ विकल पत्र और अनु देशाले को प्रेशित किया जाता है जन्पद कोशाकार द्वारा सी आरे सिस्टम पर पी एफ डबलू आ की कारवाई एकनोलिजमेंट जनरेट करने से प्रान की धनरासी अंतरन की कारवाई प्रारम हो जाती है उक्त के करम में कोविड महमारी की द्रष्टिगत आपसे अपेक्षित है कि राष्ट्य पैंसन परनाली के अंतरगत समुख है गय और गय सिरेनी के कार्मिकों के सिवाकाल में मृत्यू के पैंसन परकरणों में बिना कोई विलम किये ततकाल निस्तारिस सुनिशित किया तो कि देखिए NPS सिस्टम इसको सुधारने की कोशिस की गई लेकिन मुझे नहीं लगता ये सुधार किया गया NPS को सुधार कर पारिवारिक पैंसन लागू की गई अथार्थ NPS से आज़ादित करमचारी की अगर सेवा काल के दुरान मृत्यू हो जाती है तो उसे 10 साल तक या 7 साल तक 50% पैंसन मिलेगी अंतिम वेतन की और उसके बाद 30% आज इवन 30% पैंसन मिलेगी अच्छी बात है लेकिन इसके लिए सबसे बड़ी कंडिशन यही लगा दी गई कि जितनी भी धनरासी आपने कटवाई अपने सेवा काल में वो सारी राजकोस में जमा हो जाएगी अथार्थ आपको फंड के नाम पर आपकी मृत्यू होने पर आपको फंड के नाम पर सुन्य धनरासी दी जाएगी तो साथियों आपको ये वीडियो कैसी लगी इस वीडियो के कमेंट्स बोक्स में जरूर लिखें कि क्या ये सही है इस तरह से पारिवारिक पैंसन देने के अवज़ में धन्राशी सारी राज को उसमें जमा की जाए और साथियों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें वीडियो पे कमेंट्स करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल के आइकन को प्रेस कर दें जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके दन्यवाद